Hello everyone, welcome to GK nice. आज की latest news है अड़सठ हज़ार पाँच सौ वैकेंसी से संबंधित है और स्कैन कॉपी को लेकर है। तो फ्रेंड्स, कार्यालय की तरफ से एक घोषणा की गई है कि पंद्रह दिन के भीतर परीक्षार्थियों को स्कैनिंग कॉपी दे दी जाएगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। इससे पहले यदि आप हमारे चैनल पर हैं और नए हैं, विजिट कर रहे हैं, तो प्लीज़ हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम आपको लाते हैं भर्ती से संबंधित latest news. और ये आज की latest news अब दिन बृहस्पतिवार तेरह सितंबर दो हज़ार अठारह, पेज नंबर छः अमर उजाला न्यूज़पेपर की। तो फ्रेंड्स, अड़सठ हज़ार पाँच सौ अध्यापकों की जो भर्ती थी वह दो चरण में हो रही थी। ठीक है फ्रेंड्स, दो चरण में, जिसमें एक लाख सैंतीस हज़ार पद थे और पहले चरण में अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती और दूसरे चरण में भी अड़सठ हज़ार पाँच सौ पदों पर भर्ती थी। तो इसी से संबंधित ये latest news है, क्योंकि पहली अध्यापक भर्ती जो विवादों में फंस चुकी है, तो दूसरी अध्यापक भर्ती के लिए करना होगा इंतजार, यानी कि दूसरी वैकेंसी जो है अड़सठ हज़ार पाँच सौ, उसके लिए इंतजार करना होगा, क्योंकि पहली ही जो पहली चरण में अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती चल रही है वह विवादों में फंस चुकी है। तो इतने वह पूरी नहीं होगी तो दूसरे पदों के लिए आपको दूसरे चरण के जो पद होंगे अड़सठ हज़ार पाँच सौ, उनके लिए आपको वेट करना होगा। तो चलिए इस latest news को पढ़ते हैं। शासन की ओर से जारी संभावित तिथि के अनुसार टीईटी दो हज़ार अठारह का आयोजन तो दिसंबर से पहले हो जाएगा, लेकिन अड़सठ हज़ार पाँच सौ पद पर दूसरी शिक्षक भर्ती अटक सकती है। टीईटी दो हज़ार अठारह के आयोजन को लेकर शासन और परीक्षा नियामक कार्यालय पूरी तैयारी में है, लेकिन शिक्षक भर्ती को लेकर खामोशी छाई हुई है। पहली शिक्षक भर्ती के विवादों में फंसने के बाद शासन स्तर पर भी सतर्कता बढ़ गई है। भर्ती प्रक्रिया में नए विकल्प पर विचार किया जा रहा है, ऐसे में अभ्यर्थी को इंतजार बढ़ सकता है। तो नई जो भर्ती होगी, इससे दूसरे वाली अड़सठ हज़ार पाँच सौ वैकेंसी पर जो दूसरे चरण की भर्ती होगी उसमें नए विकल्पों का नए विकल्पों पर विचार किया जा रहा है, यानी कि उसमें नियमों का बदलाव हो सकता है। तो ये latest news है, उस भर्ती में नियमों का बदलाव हो सकता है। आगे बढ़ते हैं। सरकार की ओर से सम, समायोजित शिक्षक मित्रों के एक लाख सैंतीस हज़ार पदों के बदले दो चरणों में लिखित रूप में शिक्षक भर्ती कराने की घोषणा की गई थी। तो ये एक लाख सैंतीस हज़ार पद थे, जिसमें पहले चरण में अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती और दूसरे चरण में भी अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती पूरी कराने की पूरा एनालिसिस था। तो दूसरी जो भर्ती प्रक्रिया है वह अटक सकती है। इसमें पहले चरण में अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षकों की भर्ती के लिए विज्ञापन जारी किया गया था, जबकि सरकार शेष अड़सठ हज़ार पाँच सौ को भी दिसंबर से पहले भरने की तैयारी में थी। अब पहली भर्ती ही विवादों में फंस जाने के कारण सरकार फूंक फूंक कर कदम रख रही है। सूत्रों की माने तो सरकार दूसरी शिक्षक भर्ती कराने के लिए नई एजेंसियों का चयन भी कर सकती है। लिखित परीक्षा भर्ती के परीक्षा पैटर्न में भी बदलाव किया जा सकता है। तो जो दूसरी परीक्षा होगी अड़सठ हज़ार पाँच सौ वैकेंसी पर दूसरे चरण की, उसमें नए बदलाव किए जा सकते हैं परीक्षा पैटर्न में, ठीक है। तो नए बदलाव हो सकते हैं आपके लिए, इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, ध्यान दीजिएगा। तो दूसरी भर्ती के लिए नए परीक्षा पैटर्न में बदलाव किया जा सकता है। सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी की ओर से परिषदीय विद्यालयों के लिए हुई पहली भर्ती परीक्षा लगातार विवादों में रही है। परीक्षा में आयोजन से पहले मानक में बदलाव, परीक्षा परिणाम जारी होने पर अड़सठ हज़ार पाँच सौ में से मात्र इकतालीस हज़ार पाँच सौ परीक्षार्थियों का सफल होना, मूल्यांकन में गड़बड़ी, हाईकोर्ट में मूल्यांकन के दौरान कापी बदलने का खुलासा होना और अंत में सचिव परीक्षा नियामकों का निलंबन व शिक्षा अधिकारियों के तबादले शिक्षक भर्ती की प्रक्रिया पर सवाल खड़े कर रहे हैं। तो इससे latest news आपके लिए बहुत अच्छी न्यूज़ है, ये यहाँ पर है। परीक्षार्थियों को पंद्रह दिन के भीतर स्कैनिंग कॉपी दी जाएगी। तो चलिए इस latest news को भी पढ़ते हैं। फ्रेंड्स, इस वीडियो को शेयर जरूर करना। परिषदीय विद्यालयों के लिए अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती में स्कैन कॉपी के लिए आवेदन करने वाले परीक्षार्थियों को उनके मूल पते पर स्कैन कॉपी पंद्रह दिन के भीतर भेज दी जाएगी। तो आपकी कॉपी स्कैन आठ हज़ार पाँच सौ वैकेंसी के लिए आपकी जो स्कैन कॉपी है वह पंद्रह दिन के भीतर मूल पते पर भेज दी जाएगी और स्थानीय परीक्षार्थी सप्ताह भर के भीतर कार्यालय आकर पहचान पत्र के साथ स्कैन कॉपी ले सकते हैं। और जो कार्यालय के आसपास के यानी स्थानीय परीक्षार्थी हैं वे अपनी कॉपी परीक्षा पहचान पत्र के साथ स्कैन कॉपी ले सकते हैं कार्यालय से। यह आश्वासन सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी अनिल भूषण चतुर्वेदी ने स्कैन कॉपी की मांग को लेकर पहुंचे परीक्षार्थियों को दिया है। तो फ्रेंड्स, जो स्कैन कॉपी की मांग चल रही थी वह पंद्रह दिन के भीतर परीक्षार्थियों को दे दी जाएगी, उनके मूल पते पर पहुंचा दी जाएगी पंद्रह दिन के अंदर। और जो स्थानीय परीक्षार्थी हैं सप्ताह भर के भीतर कार्यालय जाकर पहचान पत्र के साथ स्कैन कॉपी ले सकते हैं। तो स्थानीय जो आसपास के छात्र हैं कार्यालय के, वह अपना पहचान पत्र ले जाकर स्कैन कॉपी ले सकते हैं। तो ये आज की latest news थी। तो फ्रेंड्स, यदि आपको न्यूज़ अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। Thanks for watching.